नमस्कार दोस्तों, अभी इस वीडियो में determinant of a matrix of order three into three कैसे फाइंड करते हैं, इस वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, ये आपका थ्री इंटू थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स है। इसका हम क्या फाइंड करें, Determinant. Determinant को देखिए इस प्रकार से है, जो किसी मैट्रिक्स को तो ऐसे लिखते हैं, Determinant को कैसे लिखते हैं, ऐसे। ठीक है, अब करना क्या, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे आपको एक नियम याद करना पड़ेगा। वो नियम क्या है दोस्तों, plus minus plus minus plus minus minus plus minus plus. ठीक है, इस नियम को यहाँ पे काम में लेंगे। कैसे, आपको फर्स्ट रो के सापेक्ष एक्सपांड करना है। देखिए मैट्रिक्स में ये क्या होती है, आपकी सब रो होती है और जो खड़े हैं वो आपके क्या होते हैं, कॉलम होते हैं। तो फर्स्ट रो के सापेक्ष एक्सपांड करना है, तो यहाँ कौन सा प्लस चिन्ह, ये इसके बाहर प्लस चिन्ह आएगा, इसको लिया। उसके बाद क्या करना है, यह जिस कॉलम में आ रहा है उसको हटा दो, जिस रो में आ रहा है उसको हटा दो। आपका पास बच्चा क्या, यहाँ पे थ्री ज़ीरो वन ज़ीरो। ठीक है, अब यहाँ माइनस साइन आ रहा है, देखिए, तो यहाँ माइनस साइन लेना है और ये आपका टू आएगा। यहाँ पे जिस कॉलम में आ रहा है उसको हटा दो, रो में आ रहा है उसको हटा दो, बचा कौन, minus one four zero zero. चार की बात कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे प्लस आ रहा है तो प्लस ले लिया, इसको हटा दो, इसको हटा दो, बचा कौन, minus one three four one. देखिए इसमें आपका एक पूरा कॉलम जीरो हो रहा है, इसमें भी एक कॉलम पूरा जीरो हो रहा है, यानी इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, इसका वैल्यू भी जीरो हो जाएगा, लेकिन इसका वैल्यू जीरो नहीं होगा। तो ये आपका क्या है, ऑर्डर टू का Determinant है। इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं दोस्तों, इनका क्रॉस प्रोडक्ट माइनस वन गुणा वन और माइनस इनका क्रॉस प्रोडक्ट यानी फोर गुणा थ्री। तो आपके पास minus one multiply one minus one, four multiply three आपका ट्वेल्व, यानी कितना आ गया, माइनस आपका थर्टीन आ गया। थर्टीन के साथ फोर का मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास आता है ये आपका फिफ्टी टू, वो भी किसका, माइनस का। तो ये आ जाता है इसका आपका आंसर। दोस्तों यहाँ पर बाकी आप इसको किसी भी कॉलम के सापेक्ष एक्सपांड कर सकते हैं, रो के सापेक्ष भी एक्सपांड कर सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है। जैसा आपको क्वेश्चन में बोला है वैसे आपको करना होता है, बस इन चिन्हों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि यहाँ पर हमने चिन्ह काम ली है। अब ये चिन्ह कैसे आता है दोस्तों, ये आता है माइनस वन की पावर एन प्लस एम, यानी रो प्लस कॉलम के योग से। ठीक है, तो वो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, केवल आप इसको ही समझ के कीजिए, आपकी कोई गलती नहीं होगी।